नमस्कार, आप देख रहे हैं Good Morning TV और मैं हूं आपके साथ रितु सिंह।
देश में कोरोना के मामलों में फिर से बढ़ोतरी देखने को मिली। यहां मंगलवार को बयालीस हजार एक सौ चौदह लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस दौरान छत्तीस हजार आठ सौ सत्तावन लोगों ने कोरोना को मात दी और तीन हजार नौ सौ अंठानवे लोगों की संक्रमण की वजह से मौत भी हुई है। देश में बीते दिन दर्ज मौतें पिछले उनतालीस दिनों में सबसे ज्यादा हैं। इससे पहले ग्यारह जून को तीन हजार नौ सौ छियानवे मौतों लोगों की मौत दर्ज हुई थी। हालांकि मौत के आंकड़े में इतनी बड़ी बढ़ोतरी महाराष्ट्र में पुरानी मौतों को पोर्टल पर अपडेट करने की वजह से हुई। गत दिवस तीन हजार पाँच सौ नौ पुरानी मौतों को अपडेट किया गया है। इससे पहले नौ जून को बिहार में भी पुरानी मौतों को अपडेट किया गया था। उस दिन देश में हुई मौतों का आंकड़ा छह हजार एक सौ उनतालीस तक पहुंच गया था। बीते चौबीस घंटे में कुल नए केस की बात करें तो बीते चौबीस घंटे में कुल बयालीस हजार एक सौ चौदह नए केस सामने आए हैं। वहीं चौबीस घंटे बीते चौबीस घंटों में कुल छत्तीस हजार आठ सौ सत्तावन मरीज ठीक हुए और तीन हजार नौ सौ अंठानवे मौतें दर्ज की गईं। एक बार फिर बता दें कि मौत के आंकड़े में इतनी बड़ी बढ़ोतरी महाराष्ट्र में पुरानी मौतों को पोर्टल पर अपडेट करने की वजह से हुई है। इसके साथ ही देश में अब तक कुल संक्रमित हो चुके तीन दशमलव एक दो करोड़ लोग संक्रमित हुए हैं, जबकि अब तक तीन दशमलव तीन करोड़ लोग ठीक हो चुके हैं। वहीं अब तक कुल चार दशमलव एक आठ लाख मौतें हो चुकी हैं। अभी इलाज करा रहे मरीजों की कुल संख्या चार दशमलव एक लाख है। आपको यह भी बता दें कि देश के आठ राज्यों में अभी भी पूर्ण लॉकडाउन जैसी पाबंदियां हैं। इनमें पश्चिम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, तमिलनाडु, मिजोरम, गोवा और पुडुचेरी शामिल हैं। यहाँ तकरीबन पिछले लॉकडाउन जैसे ही कड़े प्रतिबंध लगाए गए हैं।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहिए Good Morning TV के साथ। Good Morning TV को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। नमस्कार।